इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Shri Ganga Dhanwantaram Tailam शरीर के दर्द और मांसपेशियों की ऐंठन में एक सक्रिय उपचारकर्ता हो सकते हैं। क्रोनिक दर्द एक सामान्य लक्षण है जिसे कई लोग अनुभव करते हैं। पीठ दर्द, गर्दन दर्द, जोड़ों का दर्द और अन्य प्रकार के शरीर दर्द हो सकते हैं। दर्द एक अधिक गंभीर समस्या का लक्षण है। आयुर्वेद के अनुसार सभी समस्याएं हमारे शरीर में ऊर्जा के कारण होती हैं, जिन्हें दोष के रूप में जाना जाता है। दोष असंतुलन के कारण दर्द हो सकता है। धन्वंतरम तेल एक सुरक्षित और प्रभावी उत्पाद है जिसमें ऐसे तत्व शामिल हैं जो शरीर के दर्द से राहत दिलाने में सहायता करते हैं। यह उत्पाद एक हर्बल तेल है जो विभिन्न घटकों से युक्त है जो असुविधा या दर्द में मदद करता है। ये तेल दोषों में असंतुलन को दूर करने में मदद कर सकता है जो शरीर में दर्द का प्रमुख कारण है। त्वचा पर लगाने पर तेल ऊतकों में गहराई तक प्रवेश कर जाता है। इससे ये सुनिश्चित करने में मदद मिलती है कि तेल के औषधीय गुण ऊतकों तक पहुंचे। इससे समय से पहले बुढ़ापा, झुर्रियां और तंत्रिका संबंधी कमजोरी में भी मदद मिल सकती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये जोड़ों और हड्डियों के अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद कर सकता है। दो, ये सूजन को नियंत्रित करने में सहायता करता है। सूजन कम होने पर ये दर्द को कम करने में मदद करता है। तीन, ये तेल गर्भवती महिलाओं के लिए उपयुक्त हो सकता है। यह उनकी प्रसवोत्तर परेशानी को कम कर सकता है। इसका उपयोग शरीर की मालिश करने के लिए किया जा सकता है। चार, वात दोष में वृद्धि के कारण दर्द में वृद्धि हो सकती है। इस तेल में ऐसे घटक होते हैं जो वात असंतुलन को कम कर सकते हैं। कफ असंतुलन भी दर्दनाक स्थितियों में योगदान दे सकता है। ये तेल शरीर की ऊर्जा को बनाए रखने में मदद कर सकता है। पाँच, जो लोग पीठ दर्द और स्पॉन्डिलोसिस से प्रभावित हैं, उन्हें इस तेल से बहुत फायदा हो सकता है। छह, ये तेल आमतौर पर गठिया, नसों का दर्द, चेहरे का पक्षाघात और पक्षाघात से पीड़ित लोगों को दिया जाता है। इससे उनके लक्षणों को बेहतर ढंग से नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। सात, मांसपेशियों में ऐंठन, सुन्नता, दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।